यहाँ पर तो आचाने के उने फाइरिंग शुड़ू कर दी भाई एक मिनिट एक मिनिट अभे अभे मेरी मेरी गाड़ी गाड़ी अभे वाटी सब गाइस कैसे आसे भी लोग एंड वेलकम बैक टू आनदर गेंपले वीडियो ऑफ जी टी ए फाइं तो पिछली वीडियो में आप लोगों ने देखा होगा कि हम जीमी को लेके गए थी बीच पी घुमाने के लिए लेकिन जीमी ने वहाँ पर कहा कि ट्रेसी किन से किसी लड़कों के साथ पार्टी कर रही थी फिर उन लोगों ने तो वहाँ पर अंदर दून फाइरी तो शुरू कर दी थी और गन तो मेरे पास भी थी तो मैंने भी फाइरी शुरू कर दी और उनको दोनों को मार दिया था लेकिन उन दोनों को जो मैंने मार रहा था उन मैं Franklin को भी अपने साथ कर लो क्योंकि वो मेरे ओपर कभी भी हमला कर सकते अगर कोई दो आदमी रहे तो मैं बज़ भी सकता हूँ आज मैं Franklin को कुछ gift करना चाहता हूँ क्योंकि वो हमारे साथ हमेशा घूमते रहे तो मेरे ध्यान में यह आए कि मैं उसको कुछ वेकल gift करूँ अब देखते है कि कौन से वेकल हमारे budget में है या नहीं तो हम आए इस साइमन के शोरू में और इस नहीं हमारे पहले गाड़ी चुरवाई थी लेकिन अभी हम दोस्त भी बन गए और आती भाई यहापर तो Rolls Royce खड़िए भाई और ये दो Super Cars भाई किती बढ़िया ब़िया कार से और Simon भाई कैसे हो आप एक बार बता हो जम्हसे आप लेकिन पहले यह देखो किती बढ़िया बढ़िया कार से भाई यार ये ये खरी सकता हूं कि मैं नहीं खरी सकता हो वैसे तो उससे खरी देंगे एक बार तो खरी देंगे हम बाद में पुरा रोल्स राय का शोरू में खरी लेंगे मैं हम एक दिन तो पहले साइमन से बात करते कि यहां पर हमारे बजट में कौन सी बाइक है या नहीं तो all right guys तो साइमन ने हमें सारे cars और सारे bikes की price बता दिये और यह चारो कार हम नहीं खरीद पाएंगे लेकिन इस शोरो में एक चीज है जो हम खरीद पाएंगे वो है bikes और उन में से यह बाइक्स तीनों हमारे बजट में लेकिन तीनों में से मुझे बहुत बढ़ा तो यह लग रही यह तो कावा सा की निंजा है भाई किती बढ़ी अकार है लेकिन इसने कहा कि तुम सारे गाड़ों के टेज ड्राइविंग तो लेई सकते हो तो सबसे पहले हम यह साइड वाली बाई की टेज ड्राइविंग तो चलो जल्दी से इस पे बैठ जाते हैं पहले इसका साउंड चेक कर लेते इतना लाउट तो नहीं है लेकिन बड़ी आया वैसे भी पहले यह ओ भाई स्पीर तो इसमें भी है भाई स्पीर तो इसमें भी है अब मेरा लास में चलाएंगे सबसे पहले हैं सबसे पहले तो यही चला ले अब यह इस वाली को भी चला के देखते हैं महेंगे तो है यह बी और इसका भी साउंड चेक पारते हैं पहले भाई इसका साउंड तो उससे भी बड़ी है तो भाई स्पीर तो भाई इस पे भी है भाई य यह दिखने में क्या लूक है भाय इसका यह ज़बरदस he Sabid करते यह तो सभसे ज्यादा that फिडे देखो वाई क्या ही पीड ऑई इस भाई में भाई मुझे तो यह खरीदनी अभी है इसक्स 6 गाड़ों को चलाती वगे पहले इन सारी गाड़े को side भी करतेता हूं मैं तो सबसे पहले हम चलाएंगे ये बावाली रॉयल रॉयल से प्यार से प्यार से निकालोंगा या बना ठुक भी गेना वार लेने के देने पड़ जाएंगे इसका भी sound check करते है पहले कैसा है ये भाई फूल रॉयल गाड़ी है ये इ यह गलती से में exit हो गयां ड़् अगर si को साइमयन को पता चल गया तो ऑbird damage तो नहीं होगी लिगार ठोकी सो जल्दी से मुझे एक ये एक लास लास बस ये वाली ट्राइ करनी मुझे क्योंकि बहुत एट्रेक्टिव डिख रही है मुझे साउंड चेक करो एक बाई इसका अरा भाई इन चारे गाड़ियों को मैं खरीद के जाओंगा एक दिन सो हमारी डील तो हो चुकी और मैंने फाइनली ले ली है ये कावासा की निंजा भाई तो ये भाई आपको कैसे लगी मुझे कमें सेक्शन में जाके जरूर बताना भाई मुझे तो पहले से यही बहुत फेवरेल लगी थी मैंने जब पहले बार इसे देखा था तो ये गाड़े में कुछ दम तो है भाई एक नमबर भाई के मतलब वाउ लेकिन फिर हमारी रोयल इन्फिल तो इदरी रही है कोई नहीं इसे मैं बाद में लेके जाओंगा तो इसे मैं जल्द से जलता हूँ अभी फ्रैंक्लिन को देने के लिए इसको मैं चला के लेके जाओ या कुछ मंगा हूँ एक काम करता हूँ मैं इसके लिए कुछ मंगाई लेता हूँ इसको ऐसे टॉक करने के लिए क्योंकि मैं आगर चला के ले जाओंगा तो मैं इसे बहुत ठोकूंगा तो आल राइड गाई यहाँ पर अपनी गाड़ी भी आ गई जिस पर हम अपनी गाड़ी टॉक करके लेके जाएंगे क्योंकि भाई मैं ठोक दूँगा तो वह और बहुत मेंगे सामानाते हैं उसके अब जल्दी से चलाते हैं इस गाड़ी को उस गाड़ी के ऊपर और लेके जाते हैं फ्रैंकलीन के पास मैंने इस बाई को चड़ा दिये इस ट्रक के ऊपर अब इसको जल्दी से लेके चलते हैं फ्रैंकलीन के पास भाई मुझे बहुत ध्यान से चलानी होगी यह बाई वरना मैं कहीं ठोक ना दूँ इसे बाई एकदम ध्यान से एकदम ध्यान से भाई भाई हड़ जाया यह बाई देखो आगे आगे जा रही है कि यह बाई गिरना जाए उपर से और वरना खर्चा और बढ़ जाएंगा इससे बाई यह गारी दो तीन बार गिरते घरते बज़ गई लेकिन मुझे अच्छे से लेके जाना तो पढ़े गए क्योंकि जैसे मैं इसे आगे कर रहा हो तो यह बाई बहुत मुष्किल हो रहा है लेकिन एक सेकंड यह मुझे रोख क्यू रहा है देखना तो बढ़ेगा कोई से बाते करके आता हो कि यह कहना क्या चाहता है एम कर रहे है या पता नहीं जल्दी से इन से बाते करता हो कि कहना क्या चाहते है भाई हाँ बोल जल्दी क्या कहना चाता है तू मुझे को bluetooth रह था भाई तो पता पूछ और मुझे का एक मिनिट तो ज List प्लताइब है मेरी मेरे एक मिनट वह मेरे रहिए ऑ ज़रोग खौक है बोल हमेराई लेका यार इंकी तो मैं ऐसी क्यों अभात entit वह जल्दी से जल्द जल्द किदर इदर टर्ण किया शायसूस ने भाई उसकी गाड़ी मुझसे बहुत जादा स्पीड है यार लेकिन कोई नहीं मैं उसे पकड़ लूगा भाई बहुत महेंगी गाड़ी थी यार यह मेरे साथ क्यों ऐसा हो रहा है और मैंने क्यों उसे गाड़ी नहीं मतलब यहीं ट्रैप था मेरे लिए भाई यह ट्रैप में भी मैं फस गया वहीं उसे सेम कपड़ पहने थे मुझे लगा यह गाड़ी है भाई अब मेरे गाड़ी लेके वह खाच चले गयोंगे देखते हैं उस गाड़ी का कुछ पता चल पाता है या नहीं कुछ GPS वबर हो गाड़ी का तो गाड़ी पता चल जाएगी कि वह गाड़ी कहा लेके गया है हम साइमन के शोरूम में पहुचने वाले मतलब लगब पहुचे गए भाई मेरी गाड़ी अब इससे जल्दी से पूचना पड़ेगा कि मेरी भाई आरे यार मैं इस गाड़ी को ठोक दिया रहेंदो रहेंदो भाई जल्दी से उतर के उससे पूच लेता हूँ कि भाई उस गाड़ी का कुछ पता चल पाएगा या नहीं भाई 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 जल्दी से खोल ले तो चलो जल्दी से पूच लेता हूँ So all right guys So मैंने इससे सारी बाते कर ली तो इसने कहा कि हमारे बाइक्स में जो है वो GPS लगा हुआ है मतलब ये सारी बाइक्स में GPS लगा हुआ होता है तो ये थोड़ी देर में मुझे बता देगा कि मेरी गारी कहा पर है तो उसने कहा कि थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा तो all right guys मुझे या पर खड़े खड़े ये घंडा तो हो गया अब तो काम होई गया होगा अब जल्द जल्दे साइमन से पूछते कि क्या हुआ या भाई भाई साइमन तो या पर तो ही नहीं साइमन लगता है होफिस में बैटा होगा तो हाँ भाई होफिस में बैटा है और ये को ने भाई तो जल्दे से साइमन से बात ये कर लेते हैं so all right guys मेरी साइमन से बात तो हो चुकी है तो यहाँ पर जो ये लड़की है न ये एक हैकर है मतलब जो GPS वगएरे ट्रैक कर सकती है तो ये पिछले एक घंटे से काम ही कर रहे और इसे अब भी तक पता नहीं चला कि गाड़ी कहा पर है तो इनका कहना ये कि उन लोगों ने GPS हटा दिया होगा भाई और ये और टाइम मांग रहे भाई क्या करू मेरी गाड़ी जोरी हो गई है यारे आपे सो गई साइमन मुझे ऑफिस में बुला रहा है लगता है काम हो गया भाई जल्दी से उसे पूछता हूँ तो आल राइड गाई इसमें सच में लोकेशन तो भीज दिये की उसे का कि ये लास लोकेशन थी इसके बाद तो ये ट्रैक हुई नहीं तो आप वहाँ पर जाके देख लो क्या वहाँ पर सच में बाई कहें या नहीं भाई मुझे जल्दी करना होगा भाई तो रॉयल इदर ही रुख जाया है इसको ही ले जाता हो थोड़ी स्पीड तो है इसमें तो आप जल्दी जे चलते उस लोकेशन पर भाई उसी लोकेशन पर गाड़ी हो मुझे ऐसा तो नहीं लगता है क्योंकि अगर जीपयास हटा दिया है तो उस लोकेशन पर गाड़ी मुझे लगती थी नहीं लेकिन कुछ ना कुछ सबू तो छोड़े होंगे उन्होंने वहापर तो चलो जल्दी जे चलते उस लोकेशन पर तो आल राइड गाइस लोकेशन तो मुझे इसी साइड के बता रही थी वो तो आल राइड गाइस लोकेशन तो मुझे इसी साइड के बता रही थी वो तो यहाँ पर उसको लास लोकेशन पता चली थी मतलब यहाँ पर गई होगी मेरी गाड़ी ओ यार यह काट ठूके भाई यार इधर पहले मेरी गाड़ी नहीं है और यह गाड़ी और ठुक रहे है यहापे भाई मेरी गाड़ी मिल जाए जल्दी से प्लेस भाई ऐसे कहा ले गए वो मेरी गाड़ी को और उनसे मैंने पंगाई क्यों लिया पता नहीं अब यह लड़ाई कब खतम होगी लेकिन मेरी गाड़ी अगर मुझे मिले ने ना मैं उनको पूरा खतम कर दूँगा उनकी फूरी गैंगे खतम कर दूँगा मैं क्योंकि मुझे लोकेशन तो पता है उनकी आल राइड गाई सो जीपेस के थूरू हम उस लोकेशन पर पोच नहीं वाले भाई यही लोकेशन था यहां पर 15 कि निंजmeter है इस ही प्ता चल गया कि मैं इसे इन आ गया उगूज यह पर तो आचलने कना उन्हें सुडूह कर दी भाई यह मेरे पास वह रसरीटे मारे कुछ काम की नहीं है इतनी। मुझे कुछ समझ में नहीं रहे हुए हिनको मारूं कैसे। । बाई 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 बज गया बज घया बज घया अब थोड़े से पीछे वाले बाकी है। सो क्यों दबा के मैं जल्दी से यहाँ पर चुप जाता हूँ और ये भाई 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 जल्दी जल्दी कोवर लेना पड़ेगा भाई कम हेलते बहुत ओ भाई कितने मार रहे यार ये भाई मैंने सब को खातम कर दिया एक पिस्तल से भाई अब इनकी गन ले लेता हूँ और फाइनली ये रही मेरे गाड़ी भाई इसका करण भी चेंज कर दे इन्होंने अगर पेचान में ना आए तो भाई बहुत जल्दी काम करते हैं भाई इसमें GPS था इसलिए हमने ये गाड़ी ले ली अब जल्दी चलते फ्रैंक्लिन के पास और इसको गिफ कर देते भाई तो आल राइड गाई तो हम फ्रैंक्लिन के यहां पर पहुचनी वाले भाई जल्दी से उसको गाड़ी देता हूँ और उसका रियाक्शन देखते हैं भाई वो गाड़ी देखके मतलब खुश हो जाएगा क्योंकि उसके पास कोई बाइक है यह नहीं और यह रहा फ्रैंक् इफ जा ओर यह देख बाइक और यह बाइक देरे लिए मैं गिफ लेके आया हूँ और यह बाइक आजसते तेरे हुई आढ़े भाई है यह फ्रैंक्लिन खुशी के मारे लेके आया हूँ जा जाके जलिदे चला तो guys यह Franklin इस गाड़ी पर बैठ गया है भाई क्या भाईक है और यह देखो लेके जा रहा है भाईक भाईक कितना खुश हो गया हो बंदा तो यह भाईक आपको कैसे लगी comment section में जाके जरूर बताना और अब भी मैं और Franklin जाएंगे उस वाली location पे तो guys आज के वीडियो में बस इतना ही अगर आपको यह वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो जाके लाइक कर देना और चैनल पर नहीं हो तो चैनल को जाके सब्सक्राइब कर देना आने वाली वीडियो में मैं कैसी फाइट्स करू वो भी comment section बताना और मुझे कोई नई गाड़ी लेनी चाहिए या नहीं वो भी बता देना तब तक के लिए बाई बाई